चतरपुर के खजुराहों में एक दलित यूवक को पुलिस के पास से बुलेट निकालना इतना महेंगा पड़ गया कि पुलिस कर्मियों ने उसे जबरजस्ती घर से उठा कर थाने में ले जा कर उसकी पिटाई कर दी खजुराहों की नगर परिशद में सफाई का काम करने वाले रोहित को पुलिस की गाड़ी के पास से अपनी बुलेट निकालना इतना भारी पड़ गया कि शर्मिन्दिगी में उसने आत्महत्या करने की कोशिश की पीडि रोहित ने बताया कि उसके घर के पास पुलिस की गाड़ी खड़ी थी जिसको क्रोस करना उसको भारी पड़ा पुलिस ने जैसे ही उसकी गाड़ी को क्रोस करते देखा वैसे ही उसको थाने ले आए और थाने लाकर उसकी बेरहमी से पिटाई कर दी और इस तरीके की पिटाई की गई जैसे कि उसने बहुत बढ़ा अपरात किया हूँ और रोहित के भाई राहुल ने बताया कि पोलिस ने जब रोहित को छोड़ा तो उसने खुद को कमरे में बंद कर लिया और फासी लगा कर खुद कुशी करने की कोशिश की यहां नारे से गाड़ी में वहां पीका दी बस ऍहानी बय सकानी भाई को यहां प्लस्परासँंत की आड़ी खड़ी की बिजली बिबुच्वक की घाड़ी खड़ी थी ऊच्बायवाभी पुलिस्वार उनने देखा कि बुट गाड़ी से आया था गाड़ी बगल में लगाई और भाई के साथ बता बर्ण किया फिसके साथ मारपीट की गाली में अंदर रखा, ठाने ले गए, ठाने में मारपीट की, गाली गुलूच की, बच्छर किया, और तॉंचर करने के बाद अब इस मामले में छतारपुर SP ने SDOP को जाच के आदेश दिये हैं जाच के बाद पुलिस कर्मियों के खिलाफ कड़ी से कड़ी कारवाई करने की बाद भी कही गई खजराओ का इस प्रकार की एक शिकायत संग्यान में आई है और SDOP साब को इसकी जाच दी है और उसमें आविदक और सभी के कथन भी हो रहे हैं और प्रिथम द्रश्टिया उसमें दो लोगों को जो लग रहा है कि जिनकी गलती हो सकती है उन पर उनको उन पर भी कारवाई की जाएगी लेकिन पूर्ण जाच होने के बाद ही इसमें सक्त सक्त कारवाई की जाएगी आप देख रहे हैं दखल न्यूल